Hello good morning friends, आज हम एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। After visiting latent heat of evaporation, sorry latent heat of vaporization, latent heat of fusion, हम उसके क्वेश्चन कर रहे हैं अभी। एक क्वेश्चन ऐसा दिया गया है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ऑब्जर्व करना। यहाँ पे आइस है और वाटर है, इनको मिक्स किया। Ice is at minus twenty degree Celsius, hundred gram का आइस माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पे है, water is twenty degree Celsius पे है और टू हंड्रेड ग्राम का है। इनको हम मिक्स कर देते हैं। एटमॉस्फेरिक सराउंडिंग का कुछ बोला नहीं है, तो आइसोलेटेड सिस्टम, मतलब किसी कंटेनर के अंदर, आइसोलेटेड कंटेनर के अंदर इनको डाला गया है, आइस और वाटर, वो मिक्स हो जाएंगे, ठीक है। तो आइस कितना मेल्ट होगा और वाटर का टेम्परेचर कितना कम हो जाएगा, हमें बताओ। कितना mass of water remain after mixing and कितना mass of ice will left inside the mixture. तो हमें पता नहीं है ना कि पूरा का पूरा आइस वाटर में बन जाएगा या हो भी सकता है वाटर आइस में कन्वर्ट हो जाए। हम पहले क्या करते हैं, हम पहले फाइंड आउट करते हैं कि आइस को अगर वाटर बनना है, आइस को क्या वाटर बनना है, तो कितनी हीट की ज़रूरत है। या हम मान लेते हैं कि आइस है ना, उसको अगर ज़ीरो डिग्री सेल्सियस आइस बनना है तो कितनी हीट उसे सप्लाई करनी पड़ेगी बाय वाटर, ठीक है। तो हम पहले फाइंड आउट करते हैं कि ice minus twenty degree Celsius से जब ज़ीरो डिग्री सेल्सियस आएगा तो उसको कितनी हीट देनी पड़ेगी। हमने कहा एम एस डेल्टा टी से निकालो, क्योंकि फेस ट्रांसफॉर्म नहीं हो रहा है, माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस वाला आइस जीरो डिग्री सेल्सियस आइस में कन्वर्ट हो रहा है, तो फेस ट्रांसफॉर्म नहीं हो रहा है, तो एम इंटू एल एफ वाला फॉर्मूला नहीं लगाना यहाँ पे। So M S delta T, mass दिया है hundred gram, specific heat calories per gram में होती है zero point five, calories per gram degree Celsius में होती है zero point five. Delta T temperature difference minus twenty और जीरो का टेम्परेचर डिफरेंस कितना होगा, ट्वेंटी। कितनी हीट मिलेगी हमें, कितनी हीट रिक्वायर्ड होगी, थाउजेंड कैलोरीज। अच्छा, अगर वाटर हम अभी इसको निकाल के यहाँ पे रुक गए, हमने कहा ठीक है कि हज़ार कैलोरीज की इसको हीट की ज़रूरत है आइस अगर ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे लाना है तो। हम वाटर के पास चले गए, हमने देखा कि वाटर कितनी हीट सप्लाई कर सकता है मैक्सिमम जब वो ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस से लेट से ज़ीरो डिग्री सेल्सियस बनेगा तो। तो हाँ, एम एस डेल्टा टी से हमने वो निकाला, mass two hundred gram, specific heat of water होती है वन, डेल्टा टी यहाँ पे ट्वेंटी टू ज़ीरो आ रहा है मतलब twenty, four thousand calories it can supply to the ice, ठीक है। So four thousand calories he can supply. Ice को कितनी ज़रूरत है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे आने के लिए, थाउजेंड की, तो बची हुई हीट कितनी है, फोर थाउजेंड में से थाउजेंड चला गया, कितना बचा, थ्री थाउजेंड। अब ये थ्री थाउजेंड कैलोरीज की हीट से क्या होगा, आइस मेल्ट होने लगेगा। कितना mass of ice will melt, क्या हंड्रेड ग्राम का हंड्रेड ग्राम मेल्ट हो जाएगा क्या?
Because of this 3000 calories of heat. हम देखते हैं तो 3000 कैलोरीज की हीट बाकी है। सो, हमने कहा कि 3000 कैलोरीज की जो हीट है उससे आइस मेल्ट होगा। सो, आइस का फेस चेंज हो रहा है आइस टू वाटर, तो जो हीट दोगे इसको वो होगी उसकी फेस ट्रांसफॉर्मेशन वाली हीट, तो एम इंटू एल एफ हमने यूज़ किया, L F being the latent heat of fusion. तो 3000 यहाँ पे है, मास कितना मेल्ट होगा वो निकालना है। Latent heat of fusion calories per gram में कितना होता है, 80। तो 3000 divided by 80 will become 37.5 gram. So कितना आइस मेल्ट हुआ आउट ऑफ 100 ग्राम, 37 पॉइंट नहीं, 37.5 gram of ice, yes it is melt into water. पहले से वाटर कितना अवेलेबल था, 200 ग्राम का, 200 ग्राम प्लस आइस कितना मेल्ट हुआ, 37.5 ग्राम का। तो टोटल मास ऑफ वाटर कितना हुआ, 237.5 ग्राम। आइस कितना हुआ, आइस कितना बचा, तो टोटल में से हम उसको हटा देंगे तो मिलेगा हमें 62.5 ग्राम ऑफ वाटर लेफ्ट। और एक क्वेश्चन हम करते हैं आगे, या किया है हमने ऑलरेडी, उसको मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ यहाँ। मेरे पास आइस है, ये these are the very important question, इसी टाइप के क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आते हैं। That's why we are taking this question so seriously, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप हम जा रहे हैं। Once this process has been cleared in your brain, in your mind, ये बहुत ही सिंपल स्टेप में तुम कर सकते हो आगे। Okay, back to the question. Ice है यहाँ पे माइनस फिफ्टी डिग्री सेल्सियस पे हंड्रेड ग्राम का, स्टीम यहाँ पे हंड्रेड ग्राम की वन ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पे। हमें पूछा गया कि अगर आइस और स्टीम को हम मिक्स कर देते हैं किसी आइसोलेटेड कंटेनर में, तो फाइनल मिक्सचर में क्या बचेगा? क्या वाटर बचेगा, क्या आइस बचेगा, क्या स्टीम बचेगा, क्या कुछ कॉम्बिनेशन में कुछ चीज़ें लेफ्ट आउट हो जाएगी जब ये दोनों इक्विलिब्रियम में आएंगे। तो हमें यह पूछा गया है mass of steam, mass of water या मास ऑफ आइस बताओ कितना है, ठीक है। ये फिलहाल के लिए हटा देते हैं। तो हम क्या करते हैं, we have to take some common point. हमें पता नहीं है कि आइस वाटर बनेगा या आइस पूरा का पूरा स्टीम बन जाएगा, हमें पता नहीं है कि स्टीम वाटर बनेगी या स्टीम पूरी आइस बन जाएगी। सो हम कंसिडर करते हैं, take a some reference point, take common point as 100 degree Celsius of water. इसका मतलब क्या है, हम मानते हैं कि 100 डिग्री सेल्सियस पे आइस आ जाएगा, वाटर बनेगा, और स्टीम कंडेंस होकर 100 डिग्री सेल्सियस ऑफ वाटर बन जाएगी। और फिर हम आगे चल के देखेंगे कि कौन कितना चेंज हो रहा है या कितनी हीट लेफ्ट ओवर है या कितनी हीट इनसफिशिएंट है, ठीक है। सो हम क्या करते हैं, हम देखते हैं अभी आइस को 100 डिग्री सेल्सियस वाटर बनने के लिए कितनी हीट की ज़रूरत है, ताकि वो हीट स्टीम दे पाएगा या नहीं दे पाएगा, वो स्टेप 2 में देख लेंगे। सो हमने आइस को लिया, आइस अभी फ़िलहाल कितना है, 100 ग्राम का, कितने डिग्री सेल्सियस पे बेटा, माइनस फिफ्टी डिग्री सेल्सियस पे। तो इसको अगर 100 डिग्री सेल्सियस ऑफ वाटर बनना है तो कितने रास्ते से जाएगा, पहले minus fifty degree Celsius to या 0 डिग्री सेल्सियस का आइस बनेगा, तो कितनी हीट लगेगी, हमने कहा एम एस डेल्टा टी से निकलेगी वो। मास 100 है, स्पेसिफिक हीट पॉइंट फाइव है, temperature difference minus fifty to zero is fifty है।
तो 2.5 में किलो कैलोरीज में लिखा है यहाँ पे आंसर 2.5 किलो कैलोरीज की हीट रिक्वायर्ड है इसको 0 डिग्री सेल्सियस आइस बनने के लिए। आइस से क्या होगा, ये मेल्ट डाउन होके लेट से 0 डिग्री सेल्सियस ऑफ वाटर बनना है तो कितनी हीट देनी पड़ेगी। तो यहाँ पे फेस ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, इसलिए delta Q is equals to M into L F. Mass कितना है इसका 100, लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन होती है 80 कैलोरीज पर ग्राम, तो 8 किलो कैलोरीज की हीट और सप्लाई करनी पड़ेगी, तब जाके जो आइस बना है वो 0 डिग्री सेल्सियस पे वाटर बन जाएगा। वाटर बन गया अभी, अभी वाटर से उसको 100 डिग्री सेल्सियस ऑफ वाटर पे लेके जाना है, तो फेस तो वाटर ही है, तो M S delta T use करेंगे। मास 100 है, specific heat of water 1 होती है, specific heat of ice 0.5 होती है, latent heat of fusion excuse me eighty eighty होती है। तो डेल्टा क्यू हमने 0 टू 100 देखा, 10 किलो कैलोरीज मिल रहा है। हमने देखा कि टोटल इसकी एडिशन करो, अभी कितनी हुई addition, 20.5 kilo calories of heat is required if you want ice to melt down to 100 degree Celsius of water. अभी इसको ये कौन देगा, अगर इनको मिक्स करेंगे तो ऑब्वियसली स्टीम देगा। तो स्टीम कितनी दे सकता है मैक्सिमम 100 डिग्री सेल्सियस पे अगर वो आ जाता है तो, ठीक है। तो स्टीम अभी 120 डिग्री सेल्सियस पे है फिलहाल, 100 ग्राम की स्टीम, वो पहले 120 से 100 डिग्री सेल्सियस की स्टीम बनेगी। तो M S delta T amount of heat will release by the steam when it is in contact with ice, तो वो 1 किलो कैलोरीज की हीट सप्लाई करेगा, रिलीज करेगा अपने से। 100 डिग्री सेल्सियस से अगर वो 100 डिग्री सेल्सियस वाटर बनता है तो कितनी और हीट रिलीज करेगा, हमने कहा तो यहाँ पे फेस ट्रांसफॉर्म हो रहा है स्टीम टू वाटर, तो हम यहाँ पे ये वाला फॉर्मूला नहीं यूज़ करेंगे, एम इंटू एल वी वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे। मास 100 है, लैटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन होता है 540, लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन होता है 80, this things you should remember, ठीक है। सो 54 और 1 कितना हुआ total heat it can release when it come down to 100 degree Celsius, it is 55 kilo calories. और आइस को वाटर बनने के लिए कितने की ज़रूरत है, 20.5 किलो कैलोरीज। तो एक्सेस एनर्जी ऑलरेडी अवेलेबल है स्टीम के पास। सो स्टीम क्या करेगी, 55 किलो कैलोरीज में से 25 किलो कैलोरीज की एनर्जी से आइस को वाटर बना देगी 100 डिग्री सेल्सियस पे। सो 55 में से 20.5 किलो कैलोरीज की अगर हीट हटा देंगे तो जो बची हुई हीट है उससे क्या होगा, ये जो वाटर 100 डिग्री सेल्सियस पे आया है वो स्टीम बन जाएगा, ठीक है। तो हमने वो कैलकुलेट किया। सो 55 माइनस 20.5 बचा 34.5 किलो कैलोरीज। अभी 34.5 किलो कैलोरीज की हीट हम इस वाटर को सप्लाई करेंगे, कंबाइंड वाटर को, तो ये वाटर वेपर में बन जाएगा। और ये वेपर है तो कितनी वेपर बनेगी because of this heat of 34.5 kilo calories. तो हमने M into L V किया, कितनी हीट सप्लाई कर रहे हैं हम, 34.5 किलो कैलोरी, इसलिए टेन टू द पावर थ्री से मल्टीप्लाई किया, is equals to M into latent heat of vaporization 540। तो mass of water getting converted into vapour is 63.9 gram. So final mixture में क्या बचा, हम देखते हैं फाइनल मिक्सचर में वेपर है एंड वाटर है। कितना वाटर बचेगा अभी, तो वाटर कितना है, 100 ग्राम का वाटर में से 63.9 ग्राम की तो वेपर चली गई, तो बचे, बचा कितना water, 36.1 gram of water is left in the mixture. ठीक है, एंड सब्सिक्वेंटली हमें वेपर भी मिल जाएगी if you subtract this two. अभी और एक क्वेश्चन करते हैं, ये, ये वाला क्वेश्चन मैंने होमवर्क पे दिया था, इसको सॉल्व करने की हम कोशिश करते हैं। तो देखो इस क्वेश्चन को हमने कैसे हैंडल किया, हमने 100 डिग्री सेल्सियस ऑफ वाटर पे सभी चीज़ें आएंगे ऐसा कंसिडर किया, that is our reference point. फिर हमने देखा कि आइस जो है अगर उसको 100 डिग्री सेल्सियस ऑफ वाटर बनना है तो कितनी हीट लग रही है, तो हमने स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे किया कि minus fifty degree Celsius to zero degree Celsius of ice बनने के लिए एम एस डेल्टा टी किया, hundred zero point five into fifty, two five zero zero calories की हीट लगेगी। आइस को वाटर 0 डिग्री सेल्सियस पे बनना है तो कितनी हीट सप्लाई करनी पड़ेगी, 8000 calories, M into L F, latent heat of fusion is 80, mass is given as 100। Okay, so water को अगर 100 डिग्री सेल्सियस वाटर अगर लेके जाना है तो M is 100, specific heat of water is 1 and delta T temperature difference 100 to 0 is 100, 10,000 calories. So total heat कितनी हमें सप्लाई करनी पड़ेगी इस आइस को, हमने देखा 20.5 किलो कैलोरीज की हीट हमें यहाँ पे सप्लाई करनी पड़ेगी। फिर हमने देखा अगर वाटर मेरे पास है, इस वाटर 50 डिग्री सेल्सियस से 100 डिग्री सेल्सियस ले जाने के लिए मुझे इतनी हीट लगेगी, M S delta T, mass is 200, specific heat is 1, water की 1 होती है और टेम्परेचर डिफरेंस यहाँ पे 50 है। सो 10 किलो कैलोरीज की हीट मुझे वाटर को देनी पड़ेगी, तब जाके ये 100 डिग्री सेल्सियस ऑफ वाटर बनेगा। हमारे पास स्टीम भैया है, स्टीम भैया कंडेंस होंगे, मिक्स करने के बाद हमने क्या माना है, सभी तीनों के तीनों 100 डिग्री सेल्सियस पे आएंगे। तो ये जो स्टीम है वो कंडेंस्ड होके जब 100 डिग्री सेल्सियस ऑफ वाटर बनेगी तो कितनी हीट रिलीज कर रही है, सेम वे में हमने किया 150 से 100 डिग्री सेल्सियस स्टीम बनेगी तो इतनी हीट रिलीज करेगी, और 100 degree Celsius of steam when it condense to water it will release this much amount of heat. इनको ऐड किया, टोटल कितनी हीट हमें रिलीज मिली यहाँ से 56.5 किलो कैलोरीज। सो इतनी हीट रिलीज हो रही है और इन दोनों को आइस और वाटर को कंबाइन करके कितनी हीट की ज़रूरत है, 20.5 plus 10 kilo calories becomes 30.5 kilo calories. So 30.5 kilo calories तो अवेलेबल है स्टीम के पास देने के लिए, उल्टा ज़्यादा हीट है। तो पहले क्या होगा, इसमें से इतनी अमाउंट की हीट, इतनी मतलब 30.5 किलो कैलोरीज के अमाउंट की हीट चली जाएगी to make ice to water and water to 100 degree Celsius of water. ठीक है, तो बचा कितना? तो 56.5 माइनस 30.5, 26 किलो कैलोरीज। अभी 26 किलो कैलोरीज से क्या होगा? कुछ अमाउंट ऑफ वाटर जो बना है, अभी तीनों की तीनों वाटर बन गए ना, स्टीम भी वाटर बन गया है, ये भी वाटर बन गया 100 पे, ये भी वाटर है, और फिर भी हीट बची है। कितनी हीट बची है? 26 किलो कैलोरीज की। ये हीट से क्या होगा? कुछ amount of water will rise its temperature and become steam. तो हमने कहा कि वाटर स्टीम में जाएगा तो Q is equals to M into L V करो। Q कितनी है? 26 किलो कैलोरीज, 26 into ten to the power 3। कितना मास होगा पता नहीं, वो अननोन है। लैटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन 540। यहाँ पे मास हमें मिला 48.15 gram of steam will form. So total mixture में से मास ऑफ आइस कितना है? आइस तो बचा ही नहीं, mass of ice become zero. Mass of steam 48.15 gram and कितना वाटर बचा है? सो टोटल 400 में से 48.15 निकाल देंगे, 351.85 ग्राम, 85 gram of water is left in the mixture. ठीक है, तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। और कोई क्वेश्चन हम आगे देखते हैं, ठीक है।